Hello students, welcome to my channel. इस वीडियो में हम एक्सरसाइज Ex-8.4 का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का फिफ्थ पार्ट करेंगे। Question cos A minus sine A plus one upon में cos A plus sine A minus one equal to cosec A plus cot A. ये क्वेश्चन ना थोड़ा सा ट्रिकी है, आपको उसमें थोड़ा सा अपना माइंड लगाना पड़ेगा। तो हमें पता है कि कॉसेक ए होता है वन अपॉन साइन ए और कॉट ए होता है कॉस ए अपॉन में साइन ए, ठीक है। तो हम यहाँ पर सॉल्व तो हम एल एच एस ही की टर्म कर रहे हैं, टेकिंग एल एच एस। यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं कि अगर हमें इसको कॉट बनाना है, आप थोड़ा सा माइंड लगाइए, इसको कॉस ए को हम अगर कॉट ए बनाते हैं तो हमें क्या करना होगा, कॉस ए अपॉन में साइन ए अगर कर देते हैं तो हमारा कॉट ए बन जाएगा, और यहाँ पर वन अपॉन में अगर साइन ए कर देंगे तो वो कॉस ए के बन जाएगा। तो हम क्या करते हैं, सिंपली इस पूरी टर्म को ना साइन ए से डिवाइड कर देते हैं। तो लिख देंगे divide all terms by sine A, ठीक है। तो हो जाता है देखो कॉस ए अपॉन में sine A minus sine A upon में sine A plus one upon में साइन ए अपॉन में कॉस ए अपॉन में साइन ए प्लस, हमें ऊपर नीचे दोनों की ही टर्म में साइन ए से डिवाइड करना है, माइनस वन अपॉन में साइन ए। अब यहाँ पे देखिए कॉस ए अपॉन में साइन ए हमारा बन जाता है कॉट ए, ठीक है, और साइन ए से साइन ए कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ पे क्या आ जाता है one plus one upon sine A हमारा क्या बन जाता है कॉसेक ए अपॉन में, यहाँ पर भी कॉस ए अपॉन में साइन ए हमारा बन जाता है cot A plus sine A से साइन ए कैंसिल हो जाएगा तो वन माइनस वन अपॉन में साइन ए है तो हमारा बन जाता है कॉसेक ए, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, देखिए कॉट ए प्लस कॉसेक को, को ना हम थोड़ा सा इसको चेंज कर लेते हैं, cot A plus cosec A को हम इस तरफ लिख देते हैं, माइनस वन इधर लिख देते हैं, नीचे भी हम ऐसे कर लेते हैं cot A minus cosec A plus one. कुछ नहीं किया, बस हमने सिंपली इनको आगे पीछे कर दिया, ठीक है। Now cot A plus cosec A को तो हम एज इट इज लिख लेते हैं, और यहाँ पर ना वन पे हम अपनी आइडेंटिटी पुट कर देते हैं। देखिए हमें पता है कि one plus cot square A होती है कॉसेक स्क्वायर ए, ठीक है। तो अगर हमें वन की वैल्यू निकालनी है तो हम कॉट स्क्वायर ए को इस तरफ ले जाएंगे, cosec square A minus cot square A कर देंगे। तो बस कुछ नहीं, हम ये वन की जगह हम इसको पुट कर देते हैं, ठीक है। माइनस तो बाहर रहेगा एज इट इज, और वन की जगह हमारा आ जाता है cosec square A minus cot square A.
ठीक है, कुछ नहीं किया हमने, इस वन की जगह हमने अपनी आइडेंटिटी पुट कर दी है। अब नीचे की टर्म को हम एज इट इज लिख लेते हैं, cot A minus cosec A plus one equal to हम क्या कर सकते हैं कि यहाँ पर ध्यान से देखिए, अब एक और आइडेंटिटी बन रही है A square minus B square की। तो पहले तो हम इस टर्म को एज इट इज लिख लेते हैं, cot A plus cosec A minus A square minus B square है तो वो होता है हमारा ए प्लस बी, यानी कि cosec A minus plus cot A, ठीक है, और बनती है दूसरी बनती है हमारी ए माइनस बी, तो cosec A minus cot A upon में हम क्या लिख लेते हैं, जो हमारी डिजिट, जो हमारी टर्म थी उसको हम एज इट इज लिख लेते हैं, cot A minus cosec A plus one. अब यहाँ पे देखिए cot A plus one cosec A और cosec A plus cot A दोनों सेम ही है, तो हम इसमें से ना cos, cot A plus cosec A को कॉमन ले लेते हैं। तो हमने लिख लिया cosec A plus cot A, इसको हम आगे पीछे कर देते हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, दोनों ही हमारी प्लस में है तो इसमें कुछ भी चेंज नहीं आएगा। अगर हम कोई टर्म माइनस में होती है तभी चेंज आता है, इसमें दोनों प्लस में है तो कोई भी चेंज नहीं आने वाला। अब ये हमने कॉमन ले लिया तो यहाँ पर हमारा ब्रैकेट आ जाता है, ये माइनस का निशान नहीं आएगा, ब्रैकेट आ जाता है, कॉसेक ए प्लस कॉट ए बाहर ले लिया, इसकी जगह आ जाता है हमारा वन माइनस, ये टर्म हमारी पूरी बाहर आ चुकी है तो यहाँ पर कुछ नहीं आएगा, और कॉसेक ए माइनस कॉट ए लिख लेते हैं, इसको हम ब्रैकेट में ही रखेंगे, cosec A minus cot A upon में सेम डिजिट आ जाएगी कॉसेक ए प्लस वन। अब हम क्या करेंगे, cosec A plus cot A को एज इट इज लिख लेते हैं और यहाँ पर हम अपना थोड़ा सा ब्रैकेट खोल लेंगे, वन माइनस ये cosec A minus cot A है तो ब्रैकेट खोलेंगे तो ये वन माइनस कॉसेक ए और यहाँ पे माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा तो हो जाता है cot A plus cot A upon में cot A minus cosec A plus one. अब यहाँ पे आप देखिए प्लस का कॉट ए, नीचे भी प्लस का कॉट ए, ये माइनस का कॉसेक है, नीचे भी माइनस का कॉसेक है, प्लस का वन है, नीचे भी प्लस का वन है। तो सिंपली हम क्या कर सकते हैं, इसको दोनों को कैंसिल कर सकते हैं। ठीक है, तो ऊपर हमारा क्या बच जाता है, cosec A plus cot A, और यही हमें क्वेश्चन में प्रूव करना था, तो हो जाता है हैंस प्रूव्ड। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा।